कुछ मज़ेदार खाने का मन चल रहा था तो मैंने कहा चलो कुछ पिज़्ज़ा बेस टाइप का लाया जाए। मैं दुकान पे गई और लेकर आई। फिर एकदम से मेरे दिमाग में आया, यार मैं पूरा पिज़्ज़ा बेस ख़त्म कर देती हूँ बार बार, फिर बार बार मन भी करता है तो यार कौन जाए बार बार, इसलिए मैंने आधा पता है कट कर लिया और आधा बचा के रख लिया। और उसके बाद एक एक्स्ट्रा तो मिलता ही है, दो मिलते हैं ना, तो बस। फिर कुल्हड़ लिया, उसको अच्छे से पानी में ना धुल लिया, क्योंकि पता नहीं अंदर कौन सी मिट्टी विट्टी जमी बैठी हो ना, इसलिए साफ़ ज़रूर कर लेना चाहिए। फिर फ्रिज खोल के देखी तो कुछ सब्ज़ी रखी हुई थी, तो मैंने उसमें से कुछ सब्ज़ी निकाल ली। मैंने कहा चलो यार यही सब चॉप वॉप कर लेते हैं और इसी का कुछ धमाकेदार बना लेते हैं। तो मैंने गाजर को ना हल्का हल्का मोटा घिस लिया, प्याज को कट कर लिया और जो कैप्सिकम है ना उसको भी मैंने फाइनली चॉप के बराबर कर ही लिया हल्का फुल्का। फिर हरी मिर्च भी डाल दी, मैंने कहा डाल देती हूँ यार टेस्ट बढ़ जाएगा। <laughs> और इसके बाद थोड़ा सा मैंने यहाँ पे कॉर्न लिया है, थोड़ा स्वीट कॉर्न टाइप का। और उसके बाद क्या किया, पैन लिया और उसमें डाल दिया मैंने प्याज, जितनी भी सब्ज़ी काट की थी ना वो सब मैंने डाल दी यहाँ पे और इसको अच्छे से भून भान लिया। फिर नाम मात्र की दो चार चीज़ें जो पड़ती है ना वो डाल दी, जैसे कि नमक, काली मिर्च का पाउडर और लाल मिर्च कुटी हुई। और फिर जो मैंने आधा पिज़्ज़ा बेस कट करके रखा था ना वो भी इसमें भर के डाल दिया। अच्छे से सब चीज़ें मिलाने के बाद मैंने इसमें सॉसेस डालना शुरू किया, जैसे कि मैंने हॉट एंड स्वीट सॉस डाली, उसके बाद मैंने यहाँ पे तंदूरी मेयो मेयो वो सब डालने के बाद ना इसे अच्छे से चला लिया और हल्का फुल्का पकाया, क्योंकि बाद में तो ये पकना है ही नहीं, तो इसको पका लिया हल्का फुल्का, बहुत ही हल्के से। जब ये हल्का फुल्का पक सा गया ना उसके बाद मैंने कुल्हड़ लिया और उसमें भरना शुरू कर दिया। अब देखो अच्छा चीज़ पुल पाने के लिए क्या करना है, सबसे ऊपर ना भर के चीज़ रखनी है, तो मतलब दो तीन मुट्ठी अगर चीज़ रखी जाए ना तो काम बन जाएगा। तो नीचे एक बर्तन रख लेना जिसमें चीज़ जो है ना उसमें गिरे और फिर मज़ा ही आ जाए, खाने को मिल जाए। और इसके बाद मैंने यहाँ दो तीन मुट्ठी के करीब ना चीज़ डाल दी है, उसमें हल्का सा चिली फ्लेक्स, ब्लैक पेपर डाल दिया है। अब पता है मुझे यहाँ पे इस बात का डर था यार ये कहीं चीज़ जो है ना वो चिपक ना जाए कुल्हड़ पे, पर ऐसा होता है यार, चीज़ चिपक जाती है कुल्हड़ पे अच्छे से और उसके बाद ना उसे पूरा खुरच खुरच के खाना पड़ता है, क्योंकि कुल्हड़ में ना इतनी महंगी चीज़ चिपकी होती है ना, बहुत दुख हो रहा होता है। इसलिए आप ऐसे घर की ग्लास में या फिर कटोरी वटोरी में बना सकते हैं, जिसमें क्या हो ना चीज़ आराम से आप स्पून से निकाल पाए। ऐसे निकालते वक्त ना मिट्टी आ जाती है यार कुल्हड़ की। वेल कोई नहीं, हमारा चीज़ पुल बहुत ही गजब आ गया है, तो यार ये काफ़ी मज़ेदार है। मतलब चलिए खाने खाओ फिर मज़े करो, खुश रहो।